हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। जैसे कि आप सबको बताया, आज हमारी problem based on number unit का लास्ट चैप्टर है, यानी कोडेड equations. हमने अभी तक अपनी चार वीडियो में चा, चारों चैप्टर को कवर किया है। एक वीडियो इस चैप्टर की थी, एक वीडियो इस चैप्टर की थी, एक वीडियो इस चैप्टर की थी और एक वीडियो इस चैप्टर की थी। आज हमारी लास्ट वीडियो है इस यूनिट की, यानी इस यूनिट की हमारी लास्ट वीडियो है कोडेड equations. वैसे तो ये चैप्टर बहुत आसान सा भी है, बोर्ड मास ही है इसमें, वैसे तो कुछ खास नहीं है इसमें, सिर्फ एक ही रूल है, BODMAS, bracket off, divide, multiply, add और माइनस। लेकिन इसमें एक दो कॉन्सेप्ट बहुत टफ है। हम ज़्यादातर आज ज़्यादा फोकस हम उन कॉन्सेप्ट पर ही करेंगे जो बहुत टफ है। बोर्ड मास तो मैक्सिमम हर एक स्टूडेंट कर लेता है, लेकिन हम इसमें जो एक दो कॉन्सेप्ट टफ है वही करेंगे। एक तो एक क्वेश्चन में आया हुआ है सीजीएल 2019 में, एसएससी के पेपर में, ssc cgl 2019 में 3 फरवरी को हुआ था पेपर फर्स्ट शिफ्ट में, उसका क्वेश्चंस भी करेंगे आज हम। जैसे कि आप सबको पता है हमारी आज ये यूनिट खत्म हो गई है। अब हम एक या दो दिन में प्रीवियस ईयर्स में आए हुए एसएससी के क्वेश्चंस कराएंगे एक वीडियो में, कंप्लीट क्वेश्चंस कराएंगे पांचों टॉपिक के। हम उसमें पहले से नहीं बताएंगे ये क्वेश्चंस मिसिंग नंबर का है, ये क्वेश्चंस ओड वन आउट का है या एनोलॉजी का है। हम मिक्स क्वेश्चंस डाल देंगे उसमें और फिर कराएंगे एसएससी के 2018 के, 19 के, 2018 और 19 के कराएंगे। आज तो हम लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं और उसके बाद कंप्लीट पूरी यूनिट के क्वेश्चंस एक ही वीडियो में तकरीबन 20-25 क्वेश्चंस के आसपास कराएंगे, कंप्लीट क्वेश्चंस इस पूरी यूनिट के। तो अब हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं, coded equations. Coded equation chapter में एक भी फॉर्मूला नहीं है, इसमें सिर्फ बोर्ड मास का ही प्रयोग होता है। बोर्ड मास का मतलब है बी का मतलब ब्रैकेट, ओ का मतलब ऑफ, डी का मतलब डिवाइड, एम का मतलब मल्टीप्लाई, ए का मतलब ऐड और एस का मतलब सब्सट्रैक्ट यानी घटाना। हमें इस टॉपिक को बहुत जल्दी से करने के लिए फास्ट कैलकुलेशन सीखनी होगी। फास्ट कैलकुलेशन को कैसे सीखते हैं? जैसे कि ये एक इक्वेशन है, इसे हमें सोल्व करना है। हमें पता है इसमें बोर्ड मास से ही सोल्व होगी, bracket off, divide, multiply, plus और माइनस। सबसे पहले हमें डिवाइड करना है, ब्रैकेट नहीं है, ऑफ नहीं है, उसके बाद हमें डिवाइड करना है, उसके बाद हमें मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद हमें ऐड करना है, उसके बाद हमें सब्सट्रैक्ट करना है। <clears throat> अब इसमें हम सीखते हैं कि इसमें फास्ट कैलकुलेशन कैसे होगी। हमें डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करना है। हम आगे चलकर इन इक्वेशन को सिर्फ एक लाइन में सोल्व करेंगे, सिर्फ सिंगल लाइन में। अभी हम दो तीन स्टेप में इन्हें सोल्व करके देखते हैं।
हमें डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करना है। डिवाइड और मल्टीप्लाई, डिवाइड और मल्टीप्लाई, 10 को 2 से डिवाइड करो, 5 माइनस प्लस जू का दो, चार दिया बारह और 20 जू का दो। अब प्लस और माइनस में पहले कुछ भी कर सकते हैं, 20 में से 5 भी घटा सकते हैं या 20 और 12 को ऐड भी कर सकते हैं। 20 और 12 32 माइनस 5, इस क्वेश्चन का आंसर आया 27। हमें इस टॉपिक को सोल्व करने के लिए अपना बोर्ड मास बहुत फास्ट करना है ताकि हम इस टॉपिक के क्वेश्चंस को, इन इक्वेशन को सिर्फ एक लाइन में सोल्व कर सके। आगे चलकर क्वेश्चंस आएंगे, एक इक्वेशन दे देगा और चार ऑप्शन देगा, पता करेगा कि निम्न में से कौन सा सही है। अब हम वहां पर चारों तो करने नहीं बैठेंगे अलग अलग से, इतना तो टाइम भी नहीं होता है एग्जाम में, तो हमें सिर्फ सिंगल लाइन में सोल्व करना है। अब हम कुछ equations उतारते हैं, उन्हें सिंगल लाइन में सोल्व करके देखेंगे कि सिंगल लाइन में कैसे सोल्व होगी। हमें मल्टीपल डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करना है, प्लस और माइनस एक साथ करते हैं, लेकिन डिवाइड और मल्टीप्लाई में हमें पहले डिवाइड करना है, उसके पहले डिवाइड करना है, उसके बाद मल्टीप्लाई करना है, और प्लस और माइनस में पहले कुछ भी कर सकते हैं। अब हम कुछ equations उतारते हैं जिनको हम सिर्फ सिंगल लाइन में सोल्व करके देखते हैं, उसके बाद हम इस टॉपिक के क्वेश्चंस करेंगे। इस टॉपिक में क्वेश्चंस से ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसके कॉन्सेप्ट सीखना। क्वेश्चंस आज हम कुछ ज्यादा नहीं करेंगे, सिर्फ कॉन्सेप्ट सीखने पर ध्यान देंगे। <clears throat> इसमें तीन चार तरह के कॉन्सेप्ट हैं, उनको सीखेंगे। <clears throat> अब हम कुछ equations उतारते हैं जिनको हम केवल एक, एक सिंगल लाइन में सोल्व करके दिखाते हैं। अब हमारे सामने कुछ equations हैं जिनको हम बहुत शॉर्ट फॉर्म में सोल्व करके देखते हैं। जैसे ये फर्स्ट equations है, हमें पता है डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ कर सकते हैं। डिवाइड यहां पर हो रहा है, मल्टीप्लाई यहां पर हो रहा है। 10 को 2 से डिवाइड किया 5, 3 को 4 से मल्टीप्लाई किया 12, 5 माइनस का आएगा, 5 माइनस का आएगा, 12 प्लस का आएगा, 20 प्लस का, 12 प्लस का, 20 और 12 32, 5 माइनस का, 32 में से 5 कम किया 27, इस equations का आंसर्स। नेक्स्ट equations 30 प्लस दो गुणा पांच माइनस पच्चीस डिवाइड पांच। हमें पता है मल्टीप्लाई और डिवाइड एक साथ कर सकते हैं, हम इसमें डिवाइड किएंगे और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। पांच दूनी दस, पांच पच्चीस को पांच से डिवाइड किया, पांच आया माइनस का और तीस प्लस का, तीस और दस चालीस, चालीस में से पांच कम किया पैंतीस, इस इक्वेशन का आंसर। <clears throat> नेक्स्ट दोबारा समझिए, मल्टीप्लाई और डिवाइड एक साथ, 25 को 5 से डिवाइड करके यहां पर 5 बचेगा, 5 को 2 से मल्टीप्लाई करके यहां पर 10 बचेगा, 30 और 10 40, 40 में से 5 कम किया 35। नेक्स्ट हमें पता है डिवाइड और मल्टीप्लाई हम एक साथ कर सकते हैं, डिवाइड यहाँ है मल्टीप्लाई यहाँ है, लेकिन हमें पहले डिवाइड करना है, bracket of divide multiply plus minus, इसलिए हमें पहले डिवाइड करना है। डिवाइड कहां पर है? डिवाइड यहां है। 100 को 10 से डिवाइड किया, 10 बचेगा और 10 की मल्टीप्लाई 3 में, 10 की मल्टीप्लाई 3 में, 10 तिया 30, 30 कहां का आएगा? माइनस का, 50 माइनस 30 प्लस 10, 50 और 10 60, 60 में से 30 गया 30, इस, इस इक्वेशन का आंसर। दोबारा समझिए, हमें डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करना है, लेकिन पहले डिवाइड करना है उसके बाद मल्टीप्लाई करना है। 100 को 10 से डिवाइड करने पर 10 आएगा और इसकी मल्टीप्लाई 3 से करेंगे। इस पूरे डिवाइड और मल्टीप्लाई का 30 आया और वो भी क्या का आया? माइनस का। 50 और 10 60, 60 माइनस 30 30 इसका आंसर आ गया। अब दोबारा से करते हैं फिर से, हमें पता है डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ कर सकते हैं। यहां पर डिवाइड और मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन हमें पहले डिवाइड करना है। 50 को 10 से डिवाइड करने पर 5 आएगा, 50 भाग 10 5 आया और 5 की मल्टीप्लाई 7 से की, 5 सत्ते 35, लेकिन क्या का? माइनस का, माइनस का 35 और 10 प्लस का 5 प्लस का, प्लस का 15, प्लस का 15 और माइनस का 35। तो इस इक्वेशन का आंसर माइनस 20। हमें बहुत शॉर्ट फॉर्म में करनी है। अब नेक्स्ट इक्वेशन को करते हैं। हमें पता है डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करेंगे। यहां पर डिवाइड और मल्टीप्लाई हो रही है, लेकिन हमें पहले डिवाइड करना है। अब हम 3 को 20 से डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने का मतलब डिवाइड के स्थान पर हम गुणा लगा सकते हैं और उसे व्युत्क्रम में लिख सकते हैं 1 अपॉन में। जैसे ये 60 है, 60 इंटू थ्री, इस डिवाइड की जगह हम गुणा लगा सकते हैं और इसे 1/20 लिख सकते हैं। माइनस दस प्लस पंद्रह, बीस से हम इसे डिवाइड कर देंगे, बीस तिया साठ और तीन तिया नौ, नौ माइनस दस प्लस पांच, नौ और पांच फोर्टीन माइनस दस, फोर्टीन माइनस दस फोर। इस इक्वेशन का आंसर। अब हम सीखते हैं इस टॉपिक के क्वेश्चंस को एग्जाम में बहुत जल्दी से कैसे सोल्व करेंगे। अब हम इस क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। यह कॉन्सेप्ट इस टॉपिक का सबसे टफ कॉन्सेप्ट है। अगर आप इस कॉन्सेप्ट को सीख गए तो समझे कोडेड equations बहुत आसानी के साथ सीख जाएंगे। देखिए इसमें क्या, क्या कहा गया है, यदि प्लस का अर्थ गुणा, यानी जहां जहां हमें प्लस दिखाई देगा वहां वहां हमें गुणा लिखना होगा। गुणा का अर्थ प्लस, जहां जहां पर गुणा होगा वहां पर हमें प्लस लिखना होगा। माइनस का अर्थ भाग, जहां जहां माइनस होगा वहां वहां भाग लिखना होगा, और भाग का अर्थ माइनस है, जहां जहां भाग होगा वहां पर हमें माइनस लिखना होगा। तो बताइए कौन से विकल्प का उत्तर चिन्ह बदलने के बाद सही होगा। ये हमें चिन्ह बदलने हैं और उसके बाद उत्तर सही करना है। देखिए अगर हम इस क्वेश्चन को सभी ऑप्शंस अलग से सोल्व करके देखने लग जाए तो एग्जाम में एक से दो मिनट लग जाएगी, लेकिन हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है, हमें सिर्फ क्वेश्चंस को 20 से 25 सेकंड में सोल्व करना होता है। तो इसके लिए हम कैसे सोल्व करेंगे, हमें सबसे पहले ये देखना है कि भाग किसका अर्थ है। क्या देखना है, भाग किसका अर्थ है। ये नहीं देखना कि भाग का अर्थ क्या है, भाग किसका अर्थ है। माइनस का अर्थ भाग है, माइनस का अर्थ भाग है। अब जहां जहां हमें माइनस दिखाई दे रहा है वहां पर हम भाग लिख देंगे। यहां माइनस है भाग लिख दिया, यहां माइनस है भाग लिख दिया, यहां माइनस है भाग लिख दिया, यहां माइनस है भाग लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, चारों ऑप्शंस को ये देखेंगे कि कहां से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। अगर हम 214 को 143 से भाग करें तो पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है। इसको ऑप्शन को अभी हम छोड़ देंगे, ये गलत नहीं है, लेकिन हम इसको सबसे बाद में देखेंगे। या अगर हम यहाँ देखें 27 154 से डिवाइड हो रहा है का, बिल्कुल नहीं हो रहा है। अब हम तीसरे ऑप्शन पे आएंगे, ये हमें करके देखना होगा क्या 408 24 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, ये हमें करके देखना होगा। 24 को हम जब 408 को हम 24 से डिवाइड करते हैं, ये पूरा पूरा 17 बार डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब यहाँ पर पूरा डिवाइड है। तो हम इस पूरे इक्वेशन को सोल्व करके देखेंगे, हो सकता है यही इस, इस क्वेश्चन का आंसर हो। अब हमें पता है प्लस की जगह हमें गुणा लिखना है और गुणा की जगह हमें प्लस लिखना है और भाग की जगह हमें माइनस लिखना है। अब हम इसको सोल्व करते हैं। जब हमने 408 को 24 से डिवाइड किया 17 आया, यानी हमारा यहां तक का 17 आया। अब 17 की मल्टीप्लाई 13 में, 17 की मल्टीप्लाई 13 में, <clears throat> 17 की मल्टीप्लाई हम 13 में करेंगे 221। अब 221 के बाद प्लस है, 221 में 251 जोड़ेंगे और उसके बाद माइनस तीन सौ इक्कीस करके देखेंगे। 221 प्लस दो सौ इक्यावन माइनस तीन सौ इक्कीस। देखिए कैसे करते हैं हम, इसे भी सॉर्ट कर सकते हैं। एक और एक दो, दो में से एक गया एक, दो और पांच सात, सात में से दो गए पांच, दो और दो चार, चार में से तीन गए एक। यानी इस इक्वेशन का हमारा आंसर 151 है और यहां पर भी इसका आंसर 151 ही दिया गया है। इसका मतलब ये इक्वेशन सोल्व है। दोबारा समझते हैं, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना है कि भाग किसका अर्थ है। जिसका भी अर्थ भाग होगा वहां पर हम भाग लगा देंगे। इस क्वेश्चन में माइनस का अर्थ भाग दिया गया है। अब यहां पर माइनस था, हमने भाग लगा दिया, यहां माइनस था भाग लगा दिया, यहां माइनस, यहां माइनस था भाग लगा दिया और यहां माइनस था भाग लगा दिया। अब हम ये देखते हैं कि सबसे पहले कौन सा डिवाइड पूरा पूरा कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। 214 तो 143 से डिवाइड नहीं होगा, सत्ताईस भी एक सौ चौवन से डिवाइड नहीं होगा। और 408 24 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा था। जो भी ऑप्शन पूरा पूरा डिवाइड हो जाए हमें सबसे पहले उसे ही ट्राई करना है। हो सकता है हमारे क्वेश्चंस का आंसर वही हो। अगर हम इसको बिल्कुल अलग भी सोल्व करते हैं, 408 माइनस चौबीस प्लस तेरह इंटू दो सौ ग्यारह और डिवाइड तीन सौ इक्कीस, हमें पता है। अब हम इसके चिन्ह पलटते हैं, माइनस की जगह हमने डिवाइड लगाया चौबीस और प्लस की जगह हमने मल्टीप्लाई लगाया और मल्टीप्लाई की जगह हमने प्लस लगाया और डिवाइड की जगह हमने माइनस लगाया। अब हमें इसे सोल्व करना है। हम डिवाइड और मल्टीप्लाई एक साथ करते हैं। जब हम चार सौ आठ को चौबीस से डिवाइड करेंगे सत्रह आएगा, सत्रह इंटू तेरह प्लस दो सौ इक्यावन माइनस तीन सौ इक्कीस। जब हम सत्रह की गुणा तेरह में करते हैं तो दो सौ इक्कीस आता है, दो सौ इक्कीस प्लस दो सौ इक्यावन माइनस तीन सौ इक्कीस। अब हम कैसे भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, हम ऐसे भी कर सकते हैं, प्लस का दो सौ इक्कीस है, माइनस का तीन सौ इक्कीस है, माइनस का सौ बचा और प्लस दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावन में से सौ कम किया एक सौ इक्यावन आ गया। और इस, इस इक्वेशन को भी एक सौ इक्यावन के बराबर दे रखा था, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी हुआ। हम इसके एक दो क्वेश्चंस और करते हैं ताकि अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम इस क्वेश्चन को करते हैं। इंफॉर्मेशन सेम है, यदि प्लस का अर्थ माइनस प्लस ये सॉरी यदि प्लस का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ प्लस, माइनस का अर्थ भाग और भाग का अर्थ माइनस। जैसे कि मैंने अभी बताया था आपको, सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस में ये देखना है कि भाग किसका अर्थ है। माइनस का अर्थ भाग है, भाग किसका अर्थ है, माइनस का अर्थ भाग है। जहां जहां माइनस है वहां वहां पर भाग लगा दीजिए। यहां भाग लगा दिया, यहां भाग लगा दिया, यहां पर भी भाग लगा दिया और यहां पर भी भाग लगा दिया। अब हमें सब चारों ऑप्शंस को ये देखना है कि किसमें कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। हम तेईस से इसको डिवाइड करेंगे, तेईस ही कम तेईस, ग्यारह पाँच एक सौ पंद्रह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, ये कंप्लीट डिवाइड हो गया। जब हमने तीन सौ पैंतालीस को तेईस से डिवाइड किया तो कंप्लीटली डिवाइड हो गया और इसका पंद्रह आ गया। तो हमें सबसे पहले यही इक्वेशन सोल्व करनी है। इस इक्वेशन को हम अलग से सोल्व करते हैं। थ्री फोर फाइव, अब हम इसके चिन्ह पलट लेते हैं। प्लस, प्लस का अर्थ गुणा, गुणा, गुणा का अर्थ प्लस, भाग, भाग का अर्थ माइनस। अब हम इन चिन्ह के साथ इस इक्वेशन को सोल्व करते हैं। तीन सौ पैंतालीस डिवाइड तेईस मल्टीप्लाई थर्टी वन और प्लस वन हंड्रेड एट और माइनस थ्री ट्वेंटी वन। अब हम इसको देखते हैं। <clears throat> हमने तीन सौ पैंतालीस को तेईस से डिवाइड किया, फिफ्टीन आया, into thirty one plus one hundred eight minus three two one. हमने पंद्रह की इकतीस में मल्टीप्लाई की, पंद्रह एकम पंद्रह, Four six five one zero eight minus three two one. हम इसको अब घटाते हैं, आठ और पाँच तेरह, तेरह में से एक गया, बारह का दो, छः में से दो गया पाँच, चार में से एक, पाँच, तीन, दो, दो सौ बावन। हमारी इस equations का आंसर आया दो सौ बावन और ये equations दो सौ बावन के ही बराबर दे रखी थी। इसका मतलब हमारी ये इक्वेशन सही, सही है। हम यही देखना था हमें। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि माइनस भाग किसका अर्थ है, और जहां से कंप्लीटली भाग हो रहा होगा वहां से हम भाग कर देंगे। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इंफॉर्मेशन सेम है इस क्वेश्चन में भी। प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस, माइनस का अर्थ डिवाइड, डिवाइड का अर्थ माइनस। जैसा कि मैंने आपको बताया है, हमें सबसे पहले ये देखना है कि डिवाइड किसका अर्थ है, डिवाइड किसका अर्थ है। तो डिवाइड माइनस का अर्थ डिवाइड है, माइनस का अर्थ डिवाइड है। जहां जहां पर माइनस होगा वहां वहां पर हमें डिवाइड लगाना है। यहां पर माइनस है, डिवाइड लगा दीजिए। यहां माइनस है, डिवाइड लगा दीजिए। यहां माइनस है, डिवाइड लगा दीजिए। यहां माइनस है, डिवाइड लगा दीजिए। अब हमें यह देखना है कौन सी इक्वेशन में कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। इस इक्वेशन में तो डिवाइड कंप्लीट नहीं होता है, क्या इस इक्वेशन में हो रहा है? इसे हमें करके देखना होगा। <clears throat> जी, इसमें कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। जब हम पाँच सौ चार को छत्तीस से डिवाइड करते हैं तो फोर्टीन कंप्लीटली नंबर आता है, यानी कंप्लीटली डिवाइड है। अब हमें सबसे पहले इसी इक्वेशन को सोल्व करनी होगी। हम इस, हम इस इक्वेशन को सोल्व करते हैं। <clears throat> हम इस इक्वेशन को इधर लिखते हैं फाइव जीरो फोर। हमें पता है माइनस का अर्थ डिवाइड है। अब थर्टी सिक्स हमें पता है प्लस का अर्थ, प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई है, इंटू ट्वेंटी वन। हमें पता है मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस है, टू वन थ्री। हमें पता है डिवाइड का अर्थ माइनस है, थ्री टू फाइव। अब हम इसमें इस इक्वेशन को सोल्व करते हैं। जब हम पाँच सौ चार को छत्तीस से डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर फोर्टीन आएगा। अब फोर्टीन आ गया इतने का आंसर, फोर्टीन इंटू ट्वेंटी वन और plus two one three minus three two five. अब हम फोर्टीन के ट्वेंटी वन में मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा two nine four plus two one three minus three two five. अब हम इनको सोल्व करते हैं।
चार और तीन सात, सात में से पांच गए कम किया दो, नौ और एक दस में से दो कम किया आठ, दो और दो चार, चार में से तीन कम किया एक, वन एट्टी टू। हमारा इस इक्वेशन का आंसर वन एट्टी टू आ गया। और हमने देख जैसे कि देखा क्वेश्चंस में भी इस इक्वेशंस के बराबर वन एट्टी टू दे रखे हैं, तो इस क्वेश्चंस का आंसर हुआ वन एट्टी टू। अब हमें नेक्स्ट इक्वेशन को सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है, हम बार बार इन इक्वेशंस को सोल्व करके नहीं देखेंगे, हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है। अगर हम चारों इक्वेशंस को सोल्व करेंगे तो दो से तीन मिनट तक लग सकती है, लेकिन हम अपने केवल इस मेथड से, इस लॉजिक से, इस ट्रिक से अपने क्वेश्चंस को केवल पच्चीस से तीस सेकंड में कर सकते हैं। अब हम इस क्वेश्चंस को करते हैं। ये क्वेश्चंस थोड़ा सा अलग है, पढ़ते हैं। यदि प्लस को माइनस और छह को सात से आपस में बदल दिया जाए, प्लस को माइनस छह को सात आपस में बदलने का मतलब है जहां जहां पर प्लस लिखा है वहां वहां पर माइनस लिखना होगा, और जहां जहां पर माइनस लिखा है वहां वहां पर प्लस लिखना होगा। और छह को सात से बदलना है, जहां पर छह है वहां पर सात लिखना होगा और जहां पर सात है वहां पर छह लिखना होगा। अब हम लिखते हैं प्लस के स्थान पर माइनस और माइनस के स्थान पर प्लस, यहां माइनस है प्लस, यहां प्लस है माइनस। इस क्वेश्चंस के हमें चारों ऑप्शंस देखने होंगे, लेकिन मैं फिर भी आपको एक बहुत शॉर्ट ट्रिक्स बता दूंगा यूनिट डिजिट से, ताकि हम इस क्वेश्चंस को भी बहुत जल्दी कर दें, ताकि हम इस क्वेश्चंस को भी बहुत जल्दी कर दें। हमें छह के स्थान पर सात लिखना है, इसे सेवन और टू, और छह के स्थान पर सात और सात के स्थान पर छह, सात के स्थान पर छह, छह के स्थान पर सात। यानी अब हमारी इक्वेशन है बहत्तर प्लस छिहत्तर माइनस सड़सठ, बहत्तर प्लस छिहत्तर माइनस सड़सठ। देखिए हम यूनिट डिजिट से कैसे सोल्व करते हैं। इसका यूनिट डिजिट तीन है, हम देखते हैं इन तीनों को सोल्व करने पर यूनिट डिजिट कैसे आएगा, कितना आएगा। दो में छह ऐड करो आठ, आठ में से सात कम करो एक, यानी यूनिट डिजिट एक आया। दो में छह ऐड किया आठ, आठ में से सात कम किया एक, यूनिट डिजिट एक आएगा। लेकिन हमारे ऑप्शंस का जिसमें हमें इक्वल इक्वेशन को इक्वल दे रखा है उसमें यूनिट डिजिट तीन है। ये क्वेश्चंस गलत हुआ, हम इसको यहाँ पर समझ समझाते हैं। ये सेवेंटी टू है, इसमें हम ऐड किया seventy six, seventy two plus seventy six, छह और दो आठ, सात और सात चौदह, यानी वन फोर्टी एट। अब हमें वन फोर्टी एट में से सिक्सटी सेवन माइनस करना है, one forty eight minus sixty seven, आठ में से सात कम किया एक, यानी यूनिट डिजिट एक आ गया। और यहाँ पर हमारा यूनिट डिजिट तीन था, इसलिए ये ऑप्शंस गलत हो गया। अब हमें अगला ऑप्शंस देखते हैं। सात के स्थान पर छह, यानी ये अड़सठ हो गया, और माइनस के स्थान पर प्लस, छह के स्थान पर सात, ये अठहत्तर हो गया, प्लस के स्थान पर माइनस, और ये छह छह। हम सिर्फ यूनिट डिजिट से ही देख लेंगे। आठ और आठ सोलह, सोलह में से छह कम किया दस, यानी यूनिट डिजिट जीरो आना जरूरी है।
आठ और आठ सोलह, सोलह में से छह कम किया जीरो, सोलह में से छह कम किया दस, यानी यूनिट डिजिट जीरो आना जरूरी है। देखिए कैसे, सिक्सटी एट में सेवेंटी एट ऐड किया, आठ और आठ सोलह, हासिल का एक, छह और सात तेरह और एक चौदह, यानी वन फोर्टी सिक्स। अब हमें वन फोर्टी सिक्स में से सिक्सटी सिक्स घटाना है, छह में से छह कम किया जीरो, यानी यूनिट डिजिट जीरो आ गया, लेकिन हमारा यहाँ यूनिट डिजिट नो है, इसलिए ये ऑप्शन भी गलत। हम नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, सात के स्थान पर छह, छह के स्थान पर सात, माइनस के स्थान पर प्लस, छह पाँच माइनस छह छह। देखते हैं क्या इसका यूनिट डिजिट सेम हो सकता है। सात और पाँच बारह, बारह में से छह कम किया छह, इसका यूनिट डिजिट ये आ सकता है, इसलिए हमें इसे पूरा देखना होगा। सिक्सटी सेवन में हमने सिक्सटी फाइव ऐड किया, सात और पाँच बारह का दो हासिल एक, छह और छह बारह और एक तेरह, यानी वन थर्टी टू। अब हमें वन थर्टी टू में से सिक्सटी सिक्स घटाना है, one thirty two minus sixty six, बारह में से छह कम किया छह, बारह में से गया छह, लेकिन इसका छियासठ आ गया। देखिए हमने सबसे पहले यूनिट डिजिट देखा था, इसमें छह तो आया था और यूनिट डिजिट यहाँ पर भी छह था, लेकिन अब हम इसको पूरा देखेंगे क्या 56 आएगा, लेकिन हमारा 66 आया। ये ऑप्शन भी गलत। अगर तीन ऑप्शंस गलत हो गए तो 101% चौथा ऑप्शन सही होगा बिना देखो। अगर हम नहीं भी देखेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तब भी चौथा ऑप्शन सही होगा। अगर हमने तीन को बहुत अच्छे से देख रखा है और तीनों ही ऑप्शंस गलत हो गए तो नो डाउट चौथा ऑप्शन सही है, चाहे तो हम इसको भी देख सकते हैं। <clears throat> देखिए सात और छः तेरह, तेरह में से तीन कम क्या जीरो, यूनिट डिजिट जीरो ही आना है और जीरो ही दे रखा है। इसको हम अलग से देखते हैं। सिक्सटी हमें पहले ऑफ हमें पहले इनके नंबर बदलने हैं, छः को सात, सात को छः, माइनस के स्थान पर प्लस, सात के स्थान पर छः, छः के स्थान पर सात, प्लस के स्थान पर माइनस, और चार तीन सेम। देखिए छः और सात तेरह में से तीन कम क्या जीरो, यूनिट डिजिट तो सही है, अब इसको पूरा देखते हैं। सेवेंटी सिक्स सिक्सटी सेवन ऐड करो, सात और छः तेरह का तीन हासिल का एक, सात और छः तेरह और एक चौदह, यानी वन फोर्टी थ्री। अब हमें वन फोर्टी थ्री में से फोर्टी थ्री कम करना है, कितना आएगा हंड्रेड आएगा, और इस इक्वेशन को भी हंड्रेड के बराबर दे रखा है, इसलिए ये इक्वेशन सही हो गया। अगर हमने तीन equations गलत निकाल ली तो चौथी इक्वेशन खुद ही सही हो जाएगी। वैसे तो इस क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ है नहीं, दो दो कॉन्सेप्ट यही थोड़े से टफ पड़ते हैं, मैंने दोनों ही करा दिया है, बाकी तो बोर्ड मास है, बोर्ड मास तो आता ही है सब पे। वैसे भी मेरी आज तबीयत थोड़ी सी सही नहीं है, इसलिए आज मैं अपनी वीडियो को यहीं पर रोकता हूँ। हम आगे कभी इस टॉपिक की वीडियो को एक और डाल देंगे, कोडेड equations की वीडियो को। आज हम कम ही रखते हैं अपनी वीडियो को। वैसे भी मैंने इसमें सब कुछ करा दिया है जो इम्पोर्ट जो ज़्यादा टफ है। बाकी बोर्ड मैथ्स तो हर एक हर कोई कर लेता है। सबसे पहले डिवाइड, उसके बाद मल्टीप्लाई, उसके बाद प्लस, उसके बाद माइनस। दो कॉन्सेप्ट यही थोड़े से टफ थे और यही मैंने दोनों सिखा दिए हैं।